भुचपुरी सिनमा जगत के ऐसे पांच सितारे हैं जिनकी दाल बिहार में तो नहीं गली लोगसभाचिनाओं में लेकिन बाहरी राज्यों में उन्हें सीट मिली है और वो उम्मीदवार है और इस बार के लोगसभाचिनाओं में अपना जल्वा बिखेरते नज़र आएंग भुचपुरी सिनमा के पावर स्टार पवन सिंग, मेगा स्टार रविकिशन जाने माने, अभिनेता गायक और सांसत मनोश दिवारी, अभिनेता दिनेश लाल याद वियाने के निरहुआ और अभिनेता और गायक गुनजन सिंग इस बार के लोगसभाचिनाओं में अपना जलवा दिखाते नजर आएंगे, ये सभी पाँच ऐसे उमीदवार हैं, जो भुचपुरी सिनमा जगत के सितारे हैं, और इस बार अपना जलवा दिखाने के लिए बेताब हैं, भुचपुरी सिनमा के पावर स्टार पवन सिंग की अगर बात करें, तो बिहार के कारा कार् जहार ये कहा जा रहा है कि पावन सिंग बास्पा के ठिकट से चुनाव लड़ सकते हैं, इसने पूर भाजपा ने पावन सिंग को बिजेपी पाश्चम बंगाल के आसन शोल से अपना उमीदवार बनाया था, लेकिन पावन सिंग न यहां से चुनाव लड़ने से बना कर अब बात करते हैं मनोश तिवारी की मनोश तिवारी ने साल 2009 में राजनुती में अपना इंट्री किया मनोश तिवारी ने साल 2009 में गुरकपूर सीट से समाजवादी पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़ा उनका मुकाबला भाजपा प्रत्याशी जो अभी यूपी के से भाजपा के टिकट पर चुनाव लड़ा और जीत हासिल की मनोश तिवारी एक बार फिर भाजपा के टिकट पर उत्तर पूर्वी दिल्ली सीट पर अपना जलवाद दिखाने के लिए तयार हैं वहीं रवी किसन की बात करें तो रवी किसन ने साल 2014 के चुनाव में कॉंग के टिकट पर अपनी तकदी आजमाई और वह चुनाव जीतकर सांसद बन गये रवी किसन इस बार के चुनाव में भी भाजपा के टिकट पर गोरकपुर से चुनाव लड़ रहे हैं अब बात करते हैं निरहुआ की निरहुआ का पूरा नाम दिनेश लाल यादव है और साल साल 2022 में आजमगर सीट पर हुए उप चुनाव में निरहुआ ने भाजपा के टिकट पर जीत हासिल की निरहुआ आजमगर सीट से फिर एक बार अपनी किसमत आजमाने के लिए चुनावी मैदान में उतरेंगे इस लिस्ट में सबसे अंतिम नाम आता है गुंजन सिंग का गुंजन सिंग ने इस बार निर्दल ये चुनाव लड़ने के लिए नमांकन तक कर लिया है और वो इस बार निर्दल ये चुनाव बिहार के नवादा से करने वाले हैं तो ये वो भोशपूरी के पाच ऐसे स्टार हैं जिनकी दाल बिहार में तो नहीं गली बिहार के किसी भी सीट पर इने चुनाव लड़ने का किसी पार्टी ने मौका नहीं दिया लेकिन बिहार से बाहर दूसरे राजियों में ये इस बार के लोगसभा चुनाव में अपनी किस्मत आजमाने के लिए तयार है